पणजी पणजी शहर भारत के राज गोवा में इस्तित है जिसे पणजम के नाम से भी जान जाता है और साथी में पणजी शहर गोवा राज की राजधानी भी है ये शहर मंडोवी नदी के किनारे बसा हुआ है जो अपने खुबसूरत बेचों एत्यासिक चर्चों और पुर्तगाली बारोक शैली में बनी रंगीन इमारतों आजचीजों के लिए काफी जादर लोग प्रिये है 2011 की जनगरना के नुशार पणजी शहर में 64% हिंदू, 26% क्रिस्चन, 8% मुस्लिम और 2% अन्य धर्म के लोग रहते हैं इसके अलाबा ये शहर नौर्थ गुवा डिस्ट्रिक्ट के अंतरगत आता है और साथी में पढ़जी शहर गुवा का सफ्षे बड़ा शहरी शमूवी है पढ़जी उन 100 शहरों में से एक है जिने स्मार्ट सिटी मिसन के अंडर सिलेक्ट किया गया है 1987 से पहले गुवा भारत का एक केंदर सासित प्रदेश हुआ करता था लेकिन 1987 के बाद गुवा को राज घूचित कर दिया गया और इसकी राजधानी पढ़जी को बना दिया गया लेकिन 1987 से पहले पंड़ी केंदर सासित प्रतिस गोवा के शाथ-शाथ दमन और दीप की भी राजदानी हुआ करती थी इसके अलाबा पंड़ी को कसीनो गेमिंग कैपिटल और गोवा भी कहा जाता है अगर घुमने फिरने की बात की जाए तो पड़ी में घुमने के लिए काफी खुबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस हैं जहां पर हर साल हजारों लोग घुमने आते हैं तो चलिए अब देख लेते हैं परजी में घुमने की पांच सबसे अच्छी जगा जहां पर हर साल घजारों लोग घुमने आते हैं तो शुरुआत करते हैं नमबर फाइब से नमबर फाइब पर है Immaculate Conception Church Immaculate Conception Church का पूरा नाम Our Lady of the Immaculate Conception Church है इस चर्च को 1541 में पूर्तगाली बारुक शैली में बनाया गया था यह पूरे गोवा के सबसे शुन्दर और सबसे फेमस चर्चों में से एक है अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को भी जरू सबस्क्राइब कीजिए नमबर फोर पर है दोना पावला बीच दोना पावला बीच गोवा के सबसे खूबसूरत बीचों में से एक है यह जगे तूरिस्ट के बीच लवर्स पेराडाइस के नाम से भी जान जाती है दोना पावला बीच पर आप लोग कई बॉर्टर एक्टिवीज के भी मज़े ले सकते हैं जिसमें स्कूबर डाइबिंग, पेराशीलिंग, शनवाथिंग आज शामिल है नमबर थ्री पर है अगवाडा फोड़ अगवाडा फोड़ को सत्रे मिस्तापदी में पूर्टगालियों के द्वारब बन बाया गया था इस किले से सिन केरिम बीच और अरब शागर का एक बहुती अच्छा भ्यू दिखाई देता है अगवाडा के किले में अगवाडा लाइट हाऊस एचिया का सबसे पुराना लाइट हाऊस है यह किला गोड़ के सबसे लोगप्री परेटन इसलो में से एक है यहाँ पर पूरे साल तूरिस्ट का आना जाना लगा रहता है नमबर टू पर है डेल्टिन रोयल कशीनो डेल्टिन रोयल कशीनो गोवा का ही नहीं बलकि पूरे इंडिया का सबसे बड़ा कशीनो है यह गोवा की मंडोवी नदी के बीच एक पाच मंजला जहाच पर बना हुआ है इसके तीसरे फ्लोर पर एक कशीनो है जिसमें 113 गेमिंग टेबिल और 850 गेमिंग पोजीशन है यहाँ पर इंडिया का सबसे बड़ा पोकर रूम भी है और अब नमबर पन पर है बेशलिका ओफ बॉम जीसस बेशलिका ओफ बॉम जीसस पुराने गोवा का एक चर्च है जिस 1605 में बनाया गया था बेशलिका में सेंट फ्रांसिस जेबियर का एक मकबरा है इस चर्च को बहुती खुबसूरती से डेजाइन किया गया है और इसका फर्स भैतरी शंगमरमर का बना हुआ है जिसमें कीमती पत्थर जड़े हुए है इस चर्च को देखने बहुत शे परि तक लगातार आते रहते हैं आप लोग इन जहों के अलाबा पड़जी में घूमने के लिए श्री शांता दुर्गा टेंपल गोवा स्टेट म्यूजियम एशी कैथेडरल शलीम अली बड़ सैंचुरी रेश मगोशपोर्ट आज येगज जा सकते हैं झाल